जवान जानने मन, हसीन दिल रुबा, मिले तो दिल जवा, निसार हो गया सत्तर असी के दशक की वो ग्लैमरस एक्ट्रिस जिनोंने हिंदिस सिनमा को मॉडर्ण फैशन से रूबरू कराया जिनका फिल्म में होना फिल्म की सफलता की गारंटी माना जाता था बोल्ड, ब्यूटिफुल, बिंदास और बेहद स्टाइलिश जो टाइम्स मैगजीन के कवर पर आने वाली पहली इंडियन एक्ट्रिस थी लेकिन क्या आप जानते हैं कि करियर में असफलता और प्रेमियों से मिले धोखे की वजह से ये एक खतरनाग दिमागी बिमारी से जूजने लगी थी और इन्हें अमेरिका में गिरफतार कर एक मेंटल हॉस्पिटल में डाल दिया गया था क्या आप मानेंगे कि इस अधाकारा ने बॉलिवुड के महानायक अमिताथ बच्चन के साथ-साथ और भी कई लोगों पर अपनी जासूसी जान से मारने के साथ-साथ और भी कई गंभीर आरोप लगाये थे जिससे संसने मच गई थी और क्या आप यकीन करेंगे कि बॉलिवुड पर सालों तक राज करने वाली इस ग्लैमरस अभिनेत्री की मौत ऐसी तनहाई में हुई कि उनकी लाश तीन दिन तक घर में सड़ती रही और उनका अंतिम संसकार करने वाला भी उनका कोई अपना नहीं था कौन थी वो अभिनेत्री और क्यों ऐसी शापित बन गई उनकी जिन्दगी बताएंगे और भे बहुत कुछ आप बने रहिए हमारे साथ नमस्कर दोस्तों मैं हूँ श्वेता जया और आप देख रहे हैं वो पुराने दिन परवीन बाबी के करियर उनकी फिल्म में और उनकी जिन्दगी से जुड़े कुछ रोचक किस्से और तरासदी बताएं उससे पहले चलिए आपको बताते हैं कि कौन थी परवीन और कैसे इनका फिल्मों में आना हुआ था परवीन बाबी का जन जुनागड गुजरात की एक मुस्लिम परिवार में हुआ था उनकी आरंभिक शिक्षा माउंट कार्मिल हाई स्कूल एहमदाबाद से हुई और बाद में उन्होंने सेंट जेविर्स कॉलेज एहमदाबाद से अंग्रेजी साहित्ते में मास्टर डिग्री प्राप्त की उनके पिता वली मुहम्मद बाबी जुनागड के नवाब तथा जमाल बक्ते बाबी के निकाए प्रशा सक थे उनके पूर्वज गुजरात के पठान थे और बाबी राजवन्ष का हिस्सा थे वो अपने माता पिता की एक मातर संदान थी जो उनकी शादी के 14 वर्श बाद पैदा होई थी परवीन ने 10 वर्श की आयू में अपने पिता को खो दिया था परवीन बाबी की लाइफ में जादतर खाली पन और अकेला पन रहा जिसकी शुरुआत बचपन से ही हो गई थी इन्होंने अपने करियर की शुरुआत 23 साल की उम्र में मॉडलिंग से की थी 23 साल की उम्र में ही उन पर नजर पड़ी उस जमाने के मशूर निर्माता निर्देशक बी आर इशारा की और वो परविन बॉबी को देखते ही रह गए उस वक्त परविन बॉबी मिनी स्कर्ट पहने हुए सिगरिट के कश लगा रही थी खुबसूरत और फ्रेंक परविन बॉबी को इस तरह देखकर उन्होंने उन्हें अपने फिल्म का ओफर दे डाला और परविन ने उसे एकसप्ट भी कर लिया और इस तरह परविन ने अपनी पहली फिल्म साइन की और वो फिल्म थी 1973 में आई चरित्र इस फिल्म में उनकी हीरो थे क्रिकेटर सलीम दुरानी सहब फिल्म तो बुरी तरह से फ्लॉप हो गई पर सिल्वर स्क्रीन पर बोल्ड और ब्यूटिफुल अधाकारा परविन बॉबी को देखकर लोग इनके दिवाने हो गए चाहे वो निर्माता हो निर्देशक हो या दर्शक इनके वेस्टरन लुक ने सभी को दिवाना बना रखा था पूरी दुनिया परविन बॉबी की दिवानी थी और परविन दिवानी थी डैनी डैंजोपा की दोनों एक दूसरे को डेट करने लगे हलाकि ये रिष्टा ज्यादा नहीं चल सका और खालीपन ने एक बार फिर परविन की जिन्दगी में दस तक दे दी और इस से उनकी मानसे का हालत पर बुरा असर पढ़ने लगा लेकिन फिर से उन्होंने हिम्मत की और करियर पर ध्यान देना शुरू किया और फिर आई इनकी सुपर डूपर हिट फिल्म जिसमें इनके अपॉजिट थे अमिता बच्चन ये परविन बॉबी के करियर की पहली सुपर डूपर हिट फिल्म थी 1974 की मजबूर 1975 में इनकी दूसरी अमिताब बच्चन के साथ फिल्म आई दिवार इस फिल्म में परविन बॉबी के बोल्ड किरदार को दर्शकों ने खूब पसंद किया ये शिराब भी बड़ी अजीब चीज है हर पीने वाला इसे अलग लग वजास पीता है इसके बाद 1977 में इन्होंने मनमोहन दिसाई की फिल्म अमर अकबर एंथनी में अमिताब बच्चन के साथ काम किया इस वीच इन्होंने काला पत्थर और सुहाग में शशी कपूर के साथ भी काम किया 1981 में परवीन बॉबी ने क्रांती और कालिया जैसी कुछ और फिल्मों में काम करके अपना लुहा मनवाया इनके डांस को देखकर लोग दिवाने हो जाते थे क्रांती फिल्म का ये गाना कौन भूल सकता है जिसमें हेमा मालनी के होते हुए भी इन्होंने अपनी उपस्तिती दर्ज कराई इसके बाद इनके फिल्म आई नमक हलाल जोकी सुपर हेट साबित हुई परविन बॉबी एक ऐसी अधाकारा रही जिनोंने भारतिय फिल्म इंडस्ट्री की सूट और साड़ी पहनने वाली अधाकाराओं के अटायर को चेंज करके दिखा दिया भारतिय फिल्म इंडस्ट्री की एक्टरसेज की इमेज बदल कर रख दी इन्होंने हिरोईन को बोल्ड और ग्लैमरस कैसे दिखा जाता है वो सिखाया और बोल्ड और ग्लैमरस अधाकारा की एक नई परिपाठी शुरू की इनकी प्रसिद्धी भारत ही नहीं पूरी दुनिया में फैल गई साल 1976 में मशूर मैगजीन टाइम ने अपने फ्रंट कवर पर इनहें जगा दी परवीन बॉबी टाइम मैगजीन के फ्रंट कवर पर छपने वाली पहली बॉलिवुड की हस्ती बनी फिर साल आया 1983 जो परवीन बॉबी को सिल्वर स्क्रीन से हमेशा हमेशा के लिए दूर ले गया वो अमेरिका के कलिफोर्निया में जाकर इंटीरियर डिजाइनर के तौर पर काम करने लगी और इसके पीछे वजह थी उनके मन की अशान्ती और जिंदगी का खाले पन और जिंदगी में मिले धोखों का भी उन पर असर हुआ था कुछ लोग कहते हैं वो अंडर वर्ल्ड से परिशान थी इसलिए वो चली गई वहाँ पर उनकी दिमागी हालत और ज्यादा बिगड़ने लगी एक बार जॉन एफ कैनेडी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जब वो कहीं ट्रवल कर रही थी तो अधिकारियों ने एयरपोर्ट पर उनकी पहचान पूछी तो वो अपनी पहचान बताने में असमर्थ हो गई वो अपने आपका परिचे ही नहीं दे पाई इसी कारण उन्हें हतकड़ी लगाकर पागल खाने भेज दिया गया तब इंडियन एंबसी ने उनकी मदद की और ये मामला सॉल्व हुआ लेकिन ये तब तक साफ हो चुका था कि परवीन बॉबी को पैरानॉइड से जो फ्रेनिया नामक दिमागी बिमारी हो चुकी है इस बिमारी में इनसान वास्तविक जिन्दगी से एक अलग जिन्दगी में जीता है वो अपने दिमाग की बनाई जिन्दगी में ही जिया करता है लेकिन परवेन बॉबी ने अपनी इस बिमारी को कभी एक्सेप्ट नहीं किया और छे साल बाद 1989 में वो इंडिया वापस आई और आते ही उन्होंने अमिताब बच्चन पर इलजामों की जड़ी लगा दी उन्होंने अमिताब बच्चन पर केस भी किया कि वो मुझे जान से मार देंगे ये उन्होंने जब कोट में कहा तो कोट ने कहा सबूत दीजिये पर सबूत कुछ भी नहीं थे क्योंकि वो मानसिक रूप से बिवार थी 1989 में उन्होंने एक मैगजीन को दिये इंटर्वियू में भी कहा था कि हमेदाब बच्चन एक बहुत बड़े गैंस्टर हैं उनके गुंडों ने मुझे किड्नैप करके एक सुनसान टापू पर रखा था वहाँ पर मेरे कानों के पीछे ऑपरेशन करके एक ट्रांस्मीटर लगा दिया गया था हमेशा उन्हें लगता था कि उन्हें कोई मार देगा इस कारण से वो मीडिया और दूसरे अपने मिलने वाले लोगों से भी दूर रहती थी अगर मिलती थी तो अपने जुहू वाले फ्लैट पर और हर बात को डिक्टा फोन पर रेकॉर्ड करती थी अपने थौट्स अपनी बातें सब कुछ वो रेकॉर्ड किया करती थी सब रिकॉर्ड करती थी मौत से कुछ दिन पहले इन्होंने क्रिस्मस डिनर किया था जिसमें साप मेहमान आये थे उनके नाम भी इन्होंने डिक्टा फोन पर रिकॉर्ड किया था ये रिकॉर्डिंग्स आज भी महाराष्ट्र पुलिस के पास सुरक्षित है पर्विन बॉबी के दिवानों के लिस्ट बहुत लंबी है इस लिस्ट में सबसे उपर बॉब क्रिस्टो का नाम आता है जो आस्ट्रेलियन मूल के थे पर इनके प्रती अपने दिवान की के चलते मुंबई में बस गए वो परियन बॉबी के इतने बड़े दिवाने थे कि वो उनहीं के बारे में सोचा करते थे पर पर्विन बॉबी का साथ उन्हें कभी नहीं मिल पाया इनके जिन्दगी में तीन लोगों ने अपना घर बनाया पर वो घर पूरा कभी नहीं बन पाया पहले रहे डैनी डैंगजॉपा जिन्होंने दिल में तो घर बनाया पर इनका घर बसा नहीं पाये उसके बाद आये अमिताब बच्चन जो कि पहले से ही शादी शुदा थे इसलिए वो इनके हो नहीं पाये इसके बाद इनका नाम कबीर बेदी से जोड़ा गया ये इनके बहुत करीब रहे लेकिन वो भी शादी शुदा थे और इन्हें अकेला छोड़ गए और आखिर में नाम आता है महेश भट का जो इनकी जंदगी में लंबे समय तक रहे परविन बॉबी का महेश भट से बहुत गहरा नाता रहा है इनके संबंध इतने गहरे थे कि परवीन के लिए महेश भट ने अपनी पहली बीबी को छोड़ दिया था महेश भट ने अपने एक इंट्रिव्यू में बताया था कि जस दिन परविन बॉबी की मौत हुई उस दिन मुझे एहसास हुआ कि वो मेरी यादों में हमेशा जिन्दा रही है परविन का पागलपन एक पुरानी कहानी है पर शायद ही कोई समझ सकता है कि एक पागल व्यक्ति के साथ कैसे रहा जा सकता है महेश भट ने ये भी बताया था कि एक दिन मैं परविन से मिलने उसके घर गया तो उनकी मा ने कहा देखो मेरी बेटी किस तरह से बिहेव कर रही है तब महेश भट ने कमरे में जाक कर देखा तो वो कमरे के एक कोने में चाकू लिए बैठी थी महेश भट ने पूछा ये क्या है परविन तो उन्होंने कहा मुझे कोई मार देना चाहता है यहाँ पर कोई अद्रिशित चीज है जो मुझे मारने आई है इन बातों को सुनकर महेश भट बहुत परिशान हो गए थे 1982 में महेश भट ने एक मूवी की कहाने लिखी थी वो मूवी थी अर्थ ये एक तरीके से महेश भट और परविन के रिलेशन पर अधारित थी फिर बाद में सन 2006 में उन्होंने इसे फिर से दोहराया वो लमहे मूवी में और इस फिल्म में भी महेश भट और परवीन बॉबी की प्रेम कहानी नजर आती है कहा ये भी जाता है कि महेश भट और परवीन बॉबी के रिष्टे और नाकाम मुहबत ही परवीन बॉबी की मौत का कारण बनी इसी कारण वो अकेले रहा करती थी, इसी कारण वो अशान्थ थी और इसी कारण उन्होंने फिल्मों से अलविदा कह दिया था और कभी शादी भी नहीं की जिन्दिगे बार सच्चे प्यार को तरसने वाली परविन बॉबी 22 जनवरी 2005 को इस दुनिया को अलविदा कह गई और अलविदा भी ऐसे कहा कि किसी को पता तक नहीं चला अकेले पन और खाली पन में दुनिया को वो अलविदा कह गई थी इनके फ्लैट के बाहर दूद के पैकेट्स और अखबार दो दिन से जैसे के तैसे पड़े रहे इनके फ्लैट से बद्बू आने लगी थी तो परोसियों ने पुलिस को खबर दी पुलिस ने आकर जब दर्वाजा तोड़ा तो परविन बॉबी की लाश पड़ी हुई थी उनके मौत का कारण था किडनी और दूसरे अंगों का काम ना करना मतलब Multiple Organ Failure ये भी बताया जाता है कि परविन बॉबी डाइबिटीज और पैर की बिमारी गैंगरीन से भी पीड़ थी इसी कारण वो कहीं आजा नहीं पाती थी आखिरकार बंद घर के अंदर उन्होंने कब दुनिया को अलविधा कहा ये किसी को भी बता नहीं चल सका लेकिन कहा जाता है कि उनके लाश दो दिन पुरानी हो चुकी थी यानि उनकी मौत 20 जनवरी 2005 को हुई थी यूं तो परविन बॉबी थी मुस्लिम पर इन्होंने बाद में इसाई धर्म अपना लिया था परविन बॉबी जाते जाते भी कई लोगों का भला कर गए उन्होंने अपनी 80 फेस्दी संपत्ती को गरीबों में दान कर दिया जिसमें 70 फेस्दी हिस्सा पठानों के बॉबी ट्राइव के नाम किया और 10 फेस्दी इसाई गरीबों के नाम किया एखुबसूरत अदाकारा का गुमनामी और अन्जाने में मौत हो जाना बहुत दुखद है लेकिन ये फिल्म इंडस्ट्री का सच है जब किसी का सूरज उगता है तो लोग उसे सलाम करते हैं और जब वही सूरज डूबने लगता है तो उसके आस पास कोई भी नहीं दिखता वो पुराने दिन की टीम सलाम करती है इस बोल्ड खुबसूरत अक्ट्रिस को जिसने भारतिये फिल्म इंडस्ट्री की अक्ट्रिस का चहरा मोहरा बदल कर रख दिया था ऐसे ही सुने अन्सुने किस्सों को जानने के लिए आप देखती रहिए वो पुराने दिन नमस्कार